दोस्तों, पंचम पब्लिशर द्वारा हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ई बुक यानी pdf notes तैयार किए गए हैं, जो कि आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे SSC, bank, railway, PSC, police, teacher exam के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। दोस्तों, इस नोट्स में खास विशेषता यह है कि इसमें आपको one liner question, general science के, जनरल अवेयरनेस के, करंट अफेयर्स के मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको इसमें 10 प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे जिससे आप सॉल्व कर सकते हैं। और हमारे Online Study Point सब्सक्राइबर के लिए 50% ऑफ चल रहा है, मात्र ₹25 की बुक है। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Hello friends, welcome to Online Study Point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए करंट अफेयर्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो कि आपके अपकमिंग सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। टोटल 20 क्वेश्चन रहेंगे दोस्तों इस वीडियो में। आप इसको प्रैक्टिस सेट की तरह सॉल्व कर सकते हैं, आपके आगामी एग्जाम में बहुत हेल्पफुल होने वाला है ये। तो आप टोटल ये पूरा सॉल्व करिए और लास्ट में अपना आंसर अपना कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर ज़रूर बताएं और देख लीजिए आपकी तैयारी कैसी चल रही है, ठीक है। चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं। और यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। साथ में वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, ठीक है। चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी महिला क्रिकेटर हंड्रेड सौ अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी मैच खेलने वाली पहली एशियाई महिला क्रिकेटर बनी है? ऑप्शन दे रखे हैं आपके पास मिताली राज, अमनप्रीत कौर, सना मीर, वहीदा रहमान। तो इसका राइट आंसर आप दोस्तों बता सकते हैं, इसका आंसर पता है। चलिए मैं बता देता हूँ, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सना मीर, ठीक है। देखिए दोस्तों, वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ इन्होंने 3 मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज के आखिरी मैच में पाकिस्तान की पूर्व कप्तान सना मीर सौ हंड्रेड अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी मैच खेलने वाली पहली एशियाई महिला क्रिकेटर बनी है, ठीक है। तो याद रखेंगे आप, पाकिस्तान की हैं ये सना मीर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। फिर हमारा अगला क्वेश्चन, देश के 22वें अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान यानी एम्स की स्थापना हरियाणा में किस स्थान पर की जाएगी? तो इसका आंसर पता है तो आप ज़रूर बताएं। तो ये राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी रेवाड़ी में, ठीक है। दोस्तों, देश का वो जो 22वां अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान है एम्स की स्थापना हरियाणा के रेवाड़ी के मनेठी गांव में की जाएगी। इसके लिए 220 एकड़ की भूमि भी चिन्हित की गई है, ठीक है। तो हरियाणा के रेवाड़ी में किया जाएगा 22वां एम्स, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किसे हाल ही में सीबीआई का निदेशक नियुक्त किया गया है? सीबीआई, ठीक है, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन। तो इसके नए जो निदेशक डायरेक्टर बने दोस्तों, आपका इस-, इसका आंसर जरूर बताएं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ऑप्शन सी ऋषि कुमार शुक्ला। देखिए दोस्तों, मोदी जी की अध्यक्षता वाली चयन समिति ने आईपीएस ऑफिसर ऋषि कुमार शुक्ला को भारत की प्रमुख जांच एजेंसी जो है केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी सीबीआई का नया डायरेक्टर किसको बनाया है? ऋषि कुमार शुक्ला को। ऑप्शन सी करेक्ट है। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मोदी जी ने भारत में किस स्थान पर 3000 से 4000 मीटर की ऊंचाई पर निर्मित लगभग 335 किलोमीटर लंबी इस ट्रांसमिशन लाइन का उद्घाटन किया है? तो किया है लद्दाख में, ठीक है।
देखिए दोस्तों, मोदी जी ने लद्दाख में लगभग 3000 से 4000 मीटर की ऊंचाई पर निर्मित लगभग 335 किलोमीटर लंबा ट्रांसमिशन लाइन का उद्घाटन किया। इसका निर्माण पावर ग्रिड द्वारा किया गया है, ठीक है, लद्दाख में किया गया है। क्वेश्चन फिफ्थ है, अमेरिका और रूस ने हाल ही में किस परमाणु संधि से स्वयं को अलग करके संधि को स्थगित करने की घोषणा की है? तो ये है दोस्तों I N F I N F, ठीक है, यानी इंटरमीडिएट रेंज न्यूक्लियर फोर्सेस। देखिए दोस्तों, रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने 2 फरवरी को स्थगित कर दिया। इससे पहले अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने संधि से अलग होने पर और इसे स्थगित करने की घोषणा की थी, ठीक है। तो अमेरिका और रूस ने हाल ही में किस परमाणु संधि से स्वयं को अलग करके संधि को स्थगित करने की घोषणा की है? I N F यानी intermediate range nuclear forces. Question six है दोस्तों, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने 6 फरवरी को देश के जाने माने कितने कलाकारों को वर्ष 2017 के संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार प्रदान करेंगे? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए 42। देखिए दोस्तों, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने देश के जाने माने 42 कलाकारों को 2017 के संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार प्रदान करेंगे और इन कलाकारों को पुरस्कार में एक लाख रुपए का चेक, प्रशस्ति पत्र और प्रतीक चिन्ह प्रदान किया जाएगा, ठीक है। तो ये 42 कलाकारों को दिया जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, सरकारी आंकड़ों के अनुसार वित्त वर्ष 2018-19 की अप्रैल दिसंबर अवधि के दौरान देश का राजकोषीय घाटा कितने लाख करोड़ रुपए रहा, जो बजट में निर्धारित लक्ष्य का 112.4% है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 7.01 लाख करोड़ रुपए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। केंद्र सरकार ने नियमों में बदलाव कर महिलाओं को खदानों में जमीन के नीचे सुबह छः बजे से शाम कितने बजे तक नौकरी करने की अनुमति दी है? सात बजे तक, ठीक है, ऑप्शन डी। देखिए दोस्तों, सेंट्रल गवर्नमेंट ने नियमों में बदलाव कर महिलाओं को खदानों में जमीन के नीचे सुबह छः बजे से शाम सात बजे तक नौकरी करने की अनुमति दी है। इसमें हालांकि महिलाओं को सिर्फ तकनीकी, सुपरवाइजरी और प्रबंधन से जुड़ी जिम्मेदारी दी जा सकेगी, ठीक है, तो सात बजे तक। हमारा अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के सीएम कमलनाथ के अनुसार वचन पत्र के वादों पर अमल करते हुए उन्होंने राज्य सरकार द्वारा पोषित उद्योगों को कितने प्रतिशत रोजगार स्थानीय लोगों को देने का अनिवार्य कर दिया है? सेवेंटी परसेंट, ठीक है, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, कनाडाई पीएम जस्टिस ट्रूडो ने जस्टिन ट्रूडो ने राजनीतिक, आर्थिक व मानवीय संकट से ग्रस्त वेनेजुएला को कितने करोड़ रुपए की मदद की घोषणा किया है? दो सौ छियासी करोड़ रुपए, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, कनाडाई जो पीएम है जस्टिन ट्रूडो ने राजनीतिक, आर्थिक और मानवीय संकट से ग्रस्त जो वेनेजुएला दो सौ छियासी करोड़ रुपए की मदद का घोषणा किया है। गौरतलब है दोस्तों, वेनेजुएला के राष्ट्रपति निकोलस मादुरो और विपक्ष के बीच सत्ता को लेकर गतिरोध चल रहा है, ठीक है। तो वेनेजुएला के जो राष्ट्रपति याद रखिएगा निकोलस मादुरो।
निम्नलिखित में से किस लेखक को हाल ही में श्रीलाल शुक्ल स्मृति साहित्य सम्मान दिया गया है? तो दोस्तों ये दिया गया है रामधारी सिंह दिवाकर को, ठीक है, ऑप्शन ए। देखिए दोस्तों, प्रसिद्ध कथाकार रामधारी सिंह दिवाकर को हाल ही में प्रतिष्ठित श्रीलाल शुक्ल स्मृति इफ्को साहित्य सम्मान से सम्मानित किया गया। सुविख्यात साहित्यकार मृदुला गर्ग ने एक समारोह में दिवाकर को सम्मान प्रदान किया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रोजेक्ट गौशाला के तहत राज्य में अगले चार महीने में एक हज़ार गौशालाएँ खोलने का निर्णय लिया है? मध्य प्रदेश में, ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए सो एमपी के सीएम कमलनाथ ने मध्य प्रदेश सरकार से अगले चार महीने के भीतर प्रोजेक्ट गौशाला के तहत एक हज़ार गौशालाएँ खोलने का फैसला किया है। इनमें एक लाख बेसहारा गोवंश की देखरेख होगी और चालीस लाख मानव दिवसों का निर्माण होगा। वर्ष 2019 के अंतरिम बजट को निम्नलिखित में से किसके द्वारा पेश किया गया? तो ये किया गया दोस्तों पीयूष गोयल द्वारा, क्योंकि जो वित्त मंत्री थे अरुण जेटली जी, इनकी स्वास्थ्य सही नहीं था, इसलिए इनका कार्यभार पीयूष गोयल जी को दिया गया है, ठीक है। तो ये याद रखेंगे, इस बार का बजट पीयूष गोयल ने पेश किया। अगला क्वेश्चन है, भारत ने हाल ही में किस संगठन के साथ अंतर्राष्ट्रीय छात्र मूल्यांकन कार्यक्रम दो हज़ार इक्कीस में भाग लेने के लिए समझौता पर हस्ताक्षर किए हैं? ये OECD। देखिए दोस्तों, केंद्र सरकार ने आर्थिक सहयोग और विकास संगठन में दो हज़ार इक्कीस में आयोजित किए जाने वाले अंतर्राष्ट्रीय छात्र मूल्यांकन कार्यक्रम में भाग लेने का फैसला किया है। यूएई और सऊदी अरब द्वारा लॉन्च की गई साझा डिजिटल करेंसी का क्या नाम है? तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अबेर, ठीक है, ऑप्शन ए। देखिए दोस्तों, ये अबेर है, ठीक है, संयुक्त अरब अमीरात और सऊदी अरब ने हाल ही में संयुक्त डिजिटल करेंसी अबेर लॉन्च की है और इस संयुक्त डिजिटल मुद्रा का उपयोग दोनों देशों के मध्य ब्लॉकचेन तथा डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर टेक्नोलॉजी के बीच वित्तीय भुगतान के लिए किया जाएगा। केंद्र सरकार ने पीएचडी छात्रों को मिलने वाली रिसर्च फेलोशिप बढ़ोतरी करते हुए जूनियर रिसर्च फेलोशिप को पच्चीस हज़ार रुपये से प्रतिमाह बढ़ाकर कितने रुपए प्रतिमाह कर दिया गया है? थर्टी वन थाउजेंड, ठीक है, इकतीस हज़ार रुपये। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस आईआईटी टीम ने नदी की धारा से बिजली बनाने वाला डिवाइस टेस्ट किया है? ऑप्शन दे रखे हैं IIT Roorkee, IIT Delhi, IIT Madras, IIT Kanpur. तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आईआईटी रुड़की, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, आईआईटी रुड़की की टीम ने ऐसा जो है तैरने वाला डिवाइस टेस्ट कर रही है जो नदी के बहते पानी की गति को उपयोग कर बिजली उत्पन्न कर सकता है, ठीक है, IIT Roorkee. Question number eighteen है, केंद्रीय मंत्री राज्यवर्धन सिंह राठौर ने किस राज्य के कोटपुतली स्थित आदर्श विद्या मंदिर में सौर ऊर्जा संयंत्र का शुभारंभ किया है?
तो ये किया है दोस्तों राजस्थान में, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, केंद्रीय मंत्री राज्यवर्धन सिंह राठौर ने राजस्थान के कोटपुतली स्थित आदर्श विद्या मंदिर में सौर ऊर्जा संयंत्र का शुभारंभ किया और इस संयंत्र से उत्पन्न होने वाली बिजली से पूरा विद्यालय रोशन होगा और साथ ही अतिरिक्त ऊर्जा का लाभ कोटपुतली के परिवारों को भी मिलेगा, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, राजस्थान। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, केंद्रीय पर्यटन मंत्री के जे अल्फोंस ने किस राज्य में पहली स्वदेश दर्शन परियोजना का उद्घाटन किया है? सिक्किम, बिहार, पंजाब, झारखंड। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है सिक्किम। देखिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं, केंद्रीय पर्यटन मंत्री जो है के जे अल्फोंस ने सिक्किम में पहली बार स्वदेश दर्शन परियोजना का उद्घाटन किया है और इस परियोजना का उद्घाटन सिक्किम के गंगटोक में जीरो पॉइंट में किया गया, ठीक है, सिक्किम में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी किए गए वैश्विक भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में किस देश को अठहत्तरवें स्थान पर रखा गया है? तो इंडिया को, ठीक है, ऑप्शन डी। देखिए दोस्तों, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी किए गए वैश्विक भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में भारत को अठहत्तरवें स्थान पर रखा गया है। एशिया प्रशांत क्षेत्र के भ्रष्टाचार और प्रेस स्वतंत्र स्वतंत्रता के मामले में सबसे खराब स्थिति पाने वाले मामले के में देश का नाम रखा गया है, ठीक है, तो इंडिया है। और तो दोस्तों ये थे मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्वेंटी क्वेश्चन। यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है। प्लीज़ वीडियो लाइक करें और कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर जरूर सबमिट करें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।